नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आप सभी को एनसीईआरटी बुक क्लास इलेवेंथ मनोविज्ञान चैप्टर एक, मनोविज्ञान क्या है पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, व्यवहार क्या है, प्रकट एवं अप्रकट व्यवहार का उदाहरण दीजिए। उत्तर, पर्यावरण की विभिन्न घटनाओं से उत्पन्न स्थितियों के प्रभाव में मानव मन उद्दीपन यस और अनुक्रिया आर में संतुलन बनाए रखने के लिए अपनी प्रकृति तथा प्रवृत्ति के अनुसार जैसा आचरण करता है उसे संलग्न स्थितियों के प्रति व्यवहार माना जा सकता, माना जाता है। हमारे मानसिक निर्णय का कार्य, कार्यकारी परिणाम हमारा व्यवहार माना जाता है। व्यवहार व्यक्ति एवं उसके वातावरण का उत्पाद है, अर्थात बी बराबर एफ पी ई। व्यवहार सामान्य अथवा जटिल, अल्पकालिक या दीर्घकालिक, लाभदायक या हानिकारक किसी भी श्रेणी में रखे जा सकते हैं। कुछ व्यवहार प्रकट होते हैं तो कुछ अप्रकट। प्रकट व्यवहार के उदाहरण। नंबर एक, मालिक मालिक को सामने पाकर नौकर का सतर्क और सभ्य आचरण करना। नंबर दो, सांप या बाघ को देखते ही उस अपने को सुरक्षित स्थान पर पहुंचने के लिए यथासंभव तेजी से भागना। नंबर तीन, जेब में डाले हुए हाथ को पकड़ लिए जाने पर पॉकेट मार तथा यात्री के मुख मुद्रा तथा क्रियाओं में आने वाला अंतर। अप्रकट व्यवहार के उदाहरण। नंबर एक, परीक्षार्थी के परीक्षा भवन में बैठ जाने पर कठिन प्रश्नों की आशंका में किया जाने वाला आचरण। नंबर दो, शतरंज, ताश या कैरम बोर्ड खेलते समय की जाने वाली आगामी चाल के प्रति चिंतित होना। मित्र के घर मिलने वाला स्वागत, भोजन तथा आमंत्रण की सुखद याद करना। प्रश्न नंबर दो, आप वैज्ञानिक काम मनोविज्ञान को मनोविज्ञान विधा शाखा की प्रसिद्ध धारणाओं से कैसे अलग करेंगे? उत्तर, हम वैज्ञानिक मनोविज्ञान को मनोविज्ञान की विधा शाखा की पद्धति प्रसिद्ध धारणाओं से निम्न बिंदुओं से आधार पर अलग करेंगे। नंबर एक, मनोविज्ञान की विषय सामग्री की वैज्ञानिक पद्धति के आधार पर। नंबर दो, विषय सामग्री की प्रामाणिकता के आधार पर। नंबर तीन, वस्तुनिष्ठता के आधार पर। नंबर चार, भविष्यवाणी की योग्यता के आधार पर। नंबर पाँच, नियमों की सार्वभौमिकता के आधार पर। प्रश्न नंबर तीन, मनोविज्ञान के विकास का संक्षिप्त रूप प्रस्तुत कीजिए। उत्तर, मनोविज्ञान के विकास का इतिहास बड़ा ही संक्षिप्त है। आधुनिक युग में मनोविज्ञान का औपचारिक आरंभ अठारह सौ उन्यासी से माना जाता है, जबकि जर्मनी में एक वैज्ञानिक विलियम्स ने मनोविज्ञान की पहली प्रयोगशाला को स्थापना की थी। कालांतर में एक अमेरिकी मनोवैज्ञानिक विलियम जेम्स ने कैम्ब्रिज मैसाचुसेट्स में एक प्रयोगशाला की स्थापना की थी, जिसमें मानव मन के अध्ययन हेतु प्रकार्यवादी उपागम का विकास किया गया था। विलियम जेम्स के मतानुसार मत, मन की संरचना पर ध्यान देने के अतिरिक्त मनोविज्ञान के अध्ययन में इस बात पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए कि मन क्या करता है तथा मन का व्यवहारिक व्यक्ति को अपने आसपास के वातावरण से निपटने में किस तरह से कार्य करता है। जैसा कि मानव का व्यवहार उसकी ज़रूरतों को पूरा करने योग्य किस तरह से बन, बनाता है। प्रकार्यवादियों ने इस तथ्य पर बहुत ज़्यादा ध्यान केंद्रित किया, जबकि विलियम जेम्स के अनुसार वातावरण से अंत क्रिया करने वाली प्रक्रियाओं की धारा के रूप में चेतना ही मनोविज्ञान की मूल्य स्वरूप स्थापित करती है। जब बीसवीं सदी का आरंभ हुआ तो एक नई विचारधारा ने जन्म लिया, जिसका प्रतिपादन जर्मनी गेस्टाल्ट मनोविज्ञान की विचारधारा थी, जो बुस्ट की विचारधारा के विपरीत थी विपरीत थी आई थी। इसमें प्रत्यक्ष रूप से किए गए अनुभवों के संगठनों का अभिन्न अंग माना गया है। सरे शब्दों में इस विचारधारा के अंतर्गत व्यक्ति को अनुभव करता है, व्यक्ति अनुभव करता है, वह वातावरण से प्राप्त आगतों से ज़्यादा होता है। उदाहरण के लिए जब चमकता सूर्य का प्रकाश व्यक्ति की दृष्टि पटल पर पड़ता है तो व्यक्ति को प्रकाश की गति का अनुभव हो, होता है। हम चलचित्र के देखते हैं तो तेजी भागते स्थिर चित्र हमारे दृष्टि पटल पर पड़ते हैं तो हमें एक चलायमान चित्र का अनुभव होता है। यह प्रत्यक्ष अनुभवों से अधिक होता है। गेस्टाल्ट के अनुसार अनुभव समग्रतावादी होता है। जैसे जैसे मनोविज्ञान का विकास होता क्या है तो संरचनावाद की प्रतिक्रिया स्वरूप एक और धारा व्यवहारवाद के रूप में सामने आई। सन 1910 में जॉन वाटसन ने मन एवं चेतना को मनोविज्ञान के केंद्रित विषय के रूप में स्वीकार किया, स्वीकार नहीं किया था, बल्कि वह दैहिक शास्त्री इवान पावलोव के प्राचीन अनुबंधन वाले कार्य से ज़्यादा प्रभावित थे। वाटसन का मानना था कि मन श्रेणीय नहीं है और आंतरिक अंतर्निरीक्षण व्यक्तिपरक है, क्योंकि इसका सत्यापन किसी दूसरे प्रेक्षक द्वारा नहीं किया जा सकता। प्रश्न नंबर चार, वह कौन सी समस्याएँ होती हैं जिनके मनोवैज्ञानिकों का अन्य विधा शाखा के लोगों के साथ सहयोग लाभप्रद हो सकता है? किन्हीं दो समस्याओं की व्याख्या कीजिए। उत्तर, मानसिक रोगों की समस्या। मनोविज्ञान व्यवहारिक समस्याओं वाले रोगियों की सहायता करने में विशिष्टता रखता है। नंबर दो, सामुदायिक स्वास्थ्य। सामुदायिक स्वास्थ्य की समस्याओं को दूर करने के लिए भी मनोविज्ञान की सहायता ली जा सकती है। वह निम्नलिखित समस्याएँ होती हैं जिनके लिए मनोवैज्ञानिकों का अन्य विद्याशाखा के लोगों के साथ सहयोग लाभप्रद हो सकता है। चिकित्सा विज्ञान में डॉक्टरों ने भी यह महसूस किया है कि स्वस्थ शरीर के स्वस्थ दिमाग की आवश्यकता होता है, इसलिए अधिकतर अस्पतालों में मनोवैज्ञानिकों को नियुक्त किया जाता है। लोगों को हानिकारक स्वास्थ्य आदतों को अपनाने से रोकने तथा डॉक्टर के निर्देश का पालन करने में मनोवैज्ञानिकों की अहम भूमिका होती है, जबकि कैंसर, एड्स और शारीरिक रूप से विकलांग रोगियों के इलाज के समय मनोवैज्ञानिक परामर्श की आवश्यकता होती है। इंजीनियरिंग में एक आर्किटेक्ट के लिए यह आवश्यक होता है कि वह उसके डिजाइन तथा सौंदर्य शास्त्र के ग्राहक की मानसिक तौर पर संतुष्ट कर सके। उदाहरण के लिए इंजीनियरों को सड़कों तथा राजमार्गों पर सुरक्षा के लिए अपनी योजनाओं में मानवीय आदर का भी ध्यान रखना चाहिए। मनोवैज्ञानिक ज्ञान सभी यांत्रिक उपकरणों तथा उनके प्रदर्शन में बहुत मदद करता है। प्रश्न नंबर पाँच, अंतर कीजिए अ मनोवैज्ञानिक एवं मनोरोग वैज्ञानिक तथा ब परामर्शदाता एवं नैदानिक मनोवैज्ञानिक में। उत्तर, मनोवैज्ञानिक मनोरोग वैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक नंबर एक एक मनोवैज्ञानिक मनोविज्ञान घटना के साथ व्यवहार करता है। मनोवैज्ञानिक के पास मनोविज्ञान की उपाधि होती है जिसमें वह कठिन प्रशिक्षण प्राप्त करता है तथा वह लोगों के मनोवैज्ञानिक व्यक्तियों व्यक्तिक्रमों का उपचार करता है। एक मनोवैज्ञानिक दवाइयों का सुझाव नहीं दे सकता। मनोरोग वैज्ञानिक नंबर एक एक मनोरोग वैज्ञानिक का संबंध गंभीर मानसिक समस्याओं से है। मनोरोग वैज्ञानिक के पास चिकित्सा ज्ञान की उपाधि होती है जो मनोविज्ञान व्यक्तिक्रम के निदान हेतु वर्षों का विशिष्ट प्राप्त किया हुए होते हैं, जबकि मनोरोग विज्ञानी दवाइयों का सुझाव दे सकता है, विद्युत आघात उपचार प्रदान कर सकता है। प्रश्न नंबर छः, दैनंदिन जीवन के कुछ क्षेत्रों का वर्णन कीजिए तथा मनोविज्ञान की समझ को अभ्यास रूप में लाया जा सकता है। उत्तर, दैनंदिन जीवन के निम्नलिखित क्षेत्रों में मनोविज्ञान की समझ को अभ्यास के लिए रूप में लाया जा सकता है। नंबर एक, क्रीड़ा। नंबर दो, संगीत एवं ललिता कला। नंबर तीन, विद्यालय। नंबर चार, घर आदि। मनोविज्ञान एक व्यक्ति को खुद को संतुलित और सकारात्मक तरीके से बिना किसी प्रक्रिया की समझने में सक्षम बनाता है। यह बच्चों, किशोरों, वयस्कों तथा वयोधिक लोगों से संबंधित समस्याओं के समाधान के लिए सलाह देता है। सामाजिक परिवर्तन तथा विकास, जनसंख्या गरीबी, अन्य वैश्विक एवं अंत सामूहिक हिंसा तथा पर्यावरणीय गिरावट से संबंधित केंद्रीय सामाजिक समस्याओं का विश्लेषण करने में भी मदद करता है। मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों के उपयोग से अपने अधिगम एवं स्मृति में सुधार लाने के लिए अध्ययन की अच्छी आदतें विकसित करने में मदद मिलती है तथा व्यक्तिगत तथा अंत्यो व्यक्तित्व समस्याओं का निर्णय लेने की उपयुक्त युक्तियों द्वारा समाधान किया जा सकता है। प्रश्न नंबर सात, पर्यावरण के अनुकूल मित्रवत व्यवहार को किस प्रकार उस क्षेत्र में ज्ञान द्वारा बढ़ाया जा सकता है? उत्तर, इस क्षेत्र में पर्यावरण मनोविज्ञान सहायता करता है। पर्यावरण मनोविज्ञान तापमान, आर्द्रता, प्रदूषण तथा प्राकृतिक आपदा जैसे भौतिक कारकों का मानव व्यवहार के साथ अंत क्रियाओं का अध्ययन करता है। कार्य करने के स्थान पर भौतिक चीज़ों की व्यवस्था के स्वरूप का स्वास्थ्य, सांवेगिक अवस्था तथा अंतर्वैयक्तिक संबंधों पर पड़ने वाले प्रभावों का अन्वेषण करता है। प्रश्न नंबर आठ, अपराध जैसी महत्वपूर्ण सामाजिक समस्याओं का समाधान खोजने में सहायता करने के लिए आप अनुसार मनोविज्ञान की कौन सी शाखा सबसे उपयुक्त है? क्षेत्र की पहचान कीजिए एवं उस क्षेत्र में के कार्य करने वाले मनोवैज्ञानिकों के सरोकारों की व्याख्या कीजिए। उत्तर, मेरे विचार में अपराध जैसे महत्वपूर्ण सामाजिक समस्या का समाधान खोजने में सहायता करने के लिए मनोविज्ञान की विधि एवं अपराध शास्त्र नामक शाखा उस सबसे उपयुक्त है। विधि एवं अपराध शास्त्र एक कुशल अधिवक्ता तथा अपराध शास्त्री को मनोविज्ञान के ज्ञान की जानकारी ऐसे प्रश्नों, कोई गवाह एक दुर्घटना, गली की लड़ाई अथवा हत्या जैसी घटनाओं को कैसे याद रखना है, न्यायालय में गवाही देते समय वह इस तथ्यों का कितनी सत्यता के साथ उल्लेख करता है, जूरी के निर्णयों को कौन से कारक प्रभावित करते हैं, झूठ एवं पश्चाताप की क्या विश्वसनीय लक्षण है, किन कारकों के आधार पर किसी अभियुक्त को उसके कार्यों के लिए कार्यों के लिए उत्तरदायी माना जाए, किसी आपराधिक कार्य के लिए दंड के किस सीमा को उपयुक्त माना जाए माना जाए का उत्तर देने के लिए आवश्यक होती है। मनोवैज्ञानिक ऐसे प्रश्नों का उत्तर दे देते हैं। आजकल बहुत से मनोवैज्ञानिक ऐसी बातों पर अनुसंधान कार्य कर रहे हैं जिसके उत्तर देश के भावी विधि व्यवस्था की बड़ी सहायता करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.